दोस्तों कैसे हैं आप सभी? सभी अच्छा कर रहे होंगे। मैं बताऊं, मैं भी बहुत अच्छा हूं। वीडियो अच्छा लगे तो CKD stock market news channel को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन बटन को प्रेस कर देना। चलिए शुरू करते हैं।
मेरे मित्रों, आज मैं आपके सामने बात करने जा रहा हूँ mutual fund कैटेगरी में। मैंने ELSS को लिया है, इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम को मैंने सेलेक्ट करा है। यहाँ पर Direct Plan मैं हमेशा सेलेक्ट करता हूँ। जब आप एक टैक्स प्लान यानी कि ELSS fund को चुनते हो तो आपके यहाँ पर एक नहीं, दो नहीं, पूरे तीन फ़ायदे निकल के आते हैं। उन तीन फ़ायदों में सबसे बड़ा तो ये फ़ायदा होता है कि एक आपकी वेल्थ क्रिएट होती है। और वेल्थ क्यों क्रिएट होती है? क्योंकि करनी ही पड़ती है, क्योंकि इस फंड को आप बेच नहीं सकते। एक लॉक इन पीरियड होता है, मिनिमम तीन साल का लॉक इन पीरियड होता ही होता है। प्लस इसके साथ साथ जो नंबर तीसरा जो प्लस पॉइंट आपका निकल के आता है वो है एटीसी में आपको एक डिडक्शन मिलता है एक लाख पचास हज़ार रुपये तक का, तो ये भी बेनिफिट है आपके लिए। साथ ही साथ कहीं ना कहीं एक जब बहुत समय तक एक फंड को चला लेते हो तो आपको नॉलेज भी मिलता है, ये भी एक बेनिफिट है। Direct Plan को मैं आपको हमेशा बोलता हूँ सेलेक्ट करने के लिए रादर देन कि Regular Plan, क्योंकि जब आप Regular Plan में इन्वेस्टेड हैं इसका मतलब है वो फंड आपने किसी से पूछ के लगाया था, यानी कि mutual fund डिस्ट्रीब्यूटर से पूछ के लगाया था। Mutual fund डिस्ट्रीब्यूटर का बहुत मोटा कमीशन होता है, इसीलिए वो कोशिश करता है कि जो आप sip करें बहुत मोटी करें, क्योंकि उसी मोटी sip से उसका कमीशन बंधा हुआ होता है। कंपनी अपनी तरफ से, ये क्वांट अपनी तरफ से उसको कमीशन नहीं देता है, आपकी sip में ही कमीशन जुड़ा हुआ होता है। इसी वजह से आपके लिए बेनिफिशियल हो जाता है कि आप हमेशा Direct Plan को सेलेक्ट किया करें। इस दुनिया में, इस दुनिया में अगर आपको अपना मुकाम पाना है तो यकीन मानना मेरे मित्र, आपको रास्ते खुद ही चुनने पड़ेंगे, कोई भी बना के नहीं देके जाएगा। इसी वजह से मैं कहता हूं कि अपनी लाइफ के आपके जो ये एक दिन के 24 घंटे होते हैं, इन 24 घंटे में 10 मिनट अगर आप CKD stock market news channel को देते हो, क्योंकि मेरा काम क्या है इस चैनल को बनाने का पर्पस ही यही था कि आपको एक सही नॉलेज प्रोवाइड करी जाए। उसी नॉलेज के तहत आप जब ये मेरा वीडियो 10 मिनट का आप देख लेंगे और एक साल तक अगर आप इसको फॉलो करें, इसके बाद आपको किसी के बाप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको नॉलेज लेने की कि कोई आपको ज्ञान दे के आए। इवन आप किसी से पूछें कि मेरे लिए बेस्ट फंड कौन सा है दुनिया में, best funds in India, how to select best mutual fund, how to invest in market, ये सारे तरीके से ऑटोमेटिक आपके अंदर जनरेट हो जाएंगे। क्योंकि मैं कभी ये नहीं कहता कि आपको क्या करना चाहिए, कब करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। मैं केवल आपको ये चीज़ बताता हूँ कि इस फंड में क्या ऐसी क्वालिटी है जो आपके पास है। मैं हमेशा ये नहीं कहता कि ये जो मेरे, जो मैं क्वांट की बात करता हूँ, मैं जब मैं small cap, large cap, mid cap, flexi cap, hybrid, ये तमाम मल्टी कैप, ये तमाम जब फंड्स की बात करता हूँ तो मैं कभी ये नहीं कहता कि आपको सब में investment होना करना चाहिए। मैं केवल आपके पास जो फंड है उसका review देने की कोशिश करता हूँ। यही पर्पस है मेरा इस चैनल को बनाने का। तो इसी तरीके से अगर जब आप वीडियो देखते रहेंगे तो कहीं ना कहीं ऑटोमेटिक आप खुद इंडिपेंडेंट हो जाएंगे, क्योंकि हर रोज़ मैं कुछ बातें सेम रिपीट करता हूँ और वो बातें मैं तब तक बताऊँगा जब तक वो आपके दिल और दिमाग में बस नहीं जाते। यकीन मानना, जब इस प्रोफेशनल वे में आप जब किसी से बात करोगे तो आप खुद एक, खुद एक बहुत अच्छा नॉलेज रख रहे होगे समाज में, आपको चीज़ें समझ में आएंगी कि किस तरीके से कम्युनिकेट करते हैं बिजनेस वर्ल्ड में। ठीक है फ्रेंड्स, इसी के साथ साथ मैं कहना चाहूँगा आपसे कि एक हज़ार सब्सक्राइबर का जो मेरा टारगेट है इसको अचीव करने में आप मेरी हेल्प करें। बहुत थोड़ा सा बचा हुआ है, एक टाइप से हाथी निकल गया, केवल पूंछ बची हुई है। दैट मीन्स कि ऑलमोस्ट एक हज़ार आने ही वाला है। अगर आप थोड़ा सा धक्का और लगा देंगे तो वन थाउजेंड तक ये चैनल निकलते हुए जाएगा।
Thanks in advance. Quant tax plan direct growth की मैं यहाँ पर बात कर रहा था। देखिए, अगर आप नए हैं तो डेफिनेटली आपको इतनी महंगी ऐसा इतनी महंगी एनएवी को सेलेक्ट नहीं करना चाहिए, दो सौ सड़सठ रुपये जैसी एनएवी को, क्योंकि जब आप एक हज़ार रुपये की भी एस I P करेंगे उसमें आपको ना बहुत छोटा सा, बहुत छोटा सा आपको, बहुत छोटे से आपको यूनिट अलॉट किए जाएंगे। इसी वजह से कोशिश करें कि आप ऐसे एनएवी को सेलेक्ट करें जो काफ़ी कम हो, ताकि आपको यूनिट ज़्यादा मिल सके। एक साल में बात करूँ तो 8.97% के हिसाब से रिटर्न दिया है। अब वो उन लोगों का क्वेश्चन एकदम से आ जाएगा कि यार मेरे पास तो क्वांट का ही है, मैं क्या करूँ। तो मेरे, मेरे मित्र, आपको क्या करना चाहिए, मंदिर में जाना चाहिए या किसी भी आप रिलीजन को फॉलो करते हो आपको वहाँ जाना चाहिए, गरीबों को प्रसाद बांटना चाहिए और ऊपर वाले को thanks कहना चाहिए कि इतना बेहतरीन फंड आपने एक सही समय पर ले लिया और इतना मोटा मोटा आपको रिटर्न मिल रहा है। ठीक है, तीन साल में, तीन साल में इस फंड ने देखो thirty nine point four eight percent, even पता है इस फंड ने स्मॉल कैप को भी बीट किया है। पाँच साल की अगर मैं बात करूँ तो twenty two point five zero percent का, अगर मैक्सिमम बात करूँ तो मैक्सिमम भी इसने twenty one point one two percent का दिया। बहुत सारे स्मॉल कैप फंड ऐसे फंड हैं जिन्होंने इक्कीस परसेंट भी रिटर्न नहीं दे पाए हैं इतने बड़े लॉन्ग पीरियड में। तो बहुत अच्छा फंड है ये, जिनके पास है वो होल्ड करके रख सकते हैं। हाँ, अब उनके पास एक क्वेश्चन और आएगा कि क्या यार इस फंड को मैं ले सकता हूँ? तो डेफिनेटली लेने को तो आप किसी को भी ले सकते हैं, बस कहीं ना कहीं कोशिश करके देखो थोड़ा सा कि इससे सस्ती थोड़ी एनएवी मिल जाए। अगर आप इस फंड को वाकई में आपको पसंद आ गया है, आप केवल रिटर्न को देख के अगर किसी फंड में investment करते हैं तो डेफिनेटली आपको क्या करना चाहिए, ऐसे टाइप समय में थोड़ा सा वेट करना चाहिए। मार्केट जैसी धड़ाम धड़ाम गिरने लगे, इस फंड की एनएवी नीचे आएगी तो फिर वहाँ से एक्यूमुलेशन किया जा सकता है। फिर भी अल्टीमेट डिसीजन आपका ही रहेगा। फ्रेंड्स, ये जो फंड है 2013 के भी पहले से काम कर रहा है। सोच के देखो, इतना पुराना फंड और 21% के सी ए जी आर के हिसाब से लोगों को रिटर्न दे दिया। 2013 से ही यकीन मानना अगर किसी ने केवल एक हज़ार रुपये की एस I P her month कर रहा होगा इस फंड में, तीन साल का तो लॉक इन पीरियड रहा होगा, प्लस उसके बाद बाद आज उसके अकाउंट में कम से कम पचास लाख रुपए तक का ये बड़ा बल्क होगा इस फंड के अंदर, है ना। अगर मैं बात करूँ तो ELSS कैटेगरी में टॉप का, टॉप का फंड है ये, five out of five star rating दी है। स्टार रेटिंग कम होती रहती है क्योंकि जब रिटर्न कम होगा तो डेफिनेटली स्टार रेटिंग भी कम हो जाएगी। मैं बताना चाहूँगा कि जो वासव सहगल जी हैं, अंकित पांडे जी हैं, इनका क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं। डेफिनेटली, डेफिनेटली सैल्यूट है ऐसे, ऐसे mutual fund manager को जिन्होंने इन्वेस्टर की भलाई के लिए इतना, इतना अच्छा काम किया, रात दिन जाग के ऐसे शेयर से सेलेक्ट किए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बेनिफिट पहुंचाया जा सके। सैल्यूट है ऐसे फंड मैनेजर को। ऐसे ही आप सहगल साहब ऐसे ही काम करते रहिए और इन्वेस्टर्स का पैसा डबल करते रहिए। इसी के साथ साथ मैं कुछ और चीज़ों की यहाँ पर बात करूँगा। तो मेरे मित्रों, इस फंड में भी आपका वेरी हाई रिस्क रहता है। वेरी हाई रिस्क अगर आप इक्विटी में investment रहते हैं किसी भी तरीके से तो रिस्क वेरी हाई रहता ही है, क्योंकि कल मार्केट में क्या होगा किसी को नहीं पता। And mutual fund is subject to market risk. Read all schemes related documents carefully.
Quant tax plan direct growth की यहाँ पर चर्चा चल रही है आपके सामने 2506 करोड़ का ये एसेट साइज है, ये केवल मैं इसी फंड की बात कर रहा हूँ। एक्सपेंस रेशियो कहीं ना कहीं मुझे डिसेंट दिखता है, पॉइंट फाइव सेवन परसेंट का ही एक्सपेंस रेशियो है केवल। कैश होल्डिंग की बात करें पॉइंट जीरो नाइन परसेंट का कैश होल्ड करके चलते हैं। इसका मतलब इनके फंड मैनेजर ये सोचते हैं कि जितना कैश होल्ड करके चलते हैं, कर, जितना कैश होल्ड करके चल रहे हैं तो उतना हमको कहीं ना कहीं जो मार्केट में रिटर्न है यानी कि जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होती है वो मिल सकती है। इसकी वजह से ये कोशिश करते हैं कि कम से कम कैश होल्ड करके चला जाए, ज़्यादा से ज़्यादा पैसे को मार्केट में डिप्लॉय किया जाए। तो ये बहुत हद तक ठीक भी है, बहुत हद तक ख़राब भी है, क्योंकि अगर मार्केट गिरता है तो डेफिनेटली ये फंड नीचे आते हुए देखने को मिल सकता है। पर जीत यहाँ पर इस फंड की ही हुई है इन दोनों जद्दोजहद करने के बाद भी। एक्सपेंस रेशियो के फंड मैनेजर्स ने कंट्रोल रखा हुआ है फाइव से पॉइंट फाइव सेवन परसेंट का, फिर भी इससे कम किया जा सकता था क्योंकि जब फंड रिटर्न ज़्यादा दे रहा है तो डेफिनेटली एक्सपेंस रेशियो को कम किया जा सकता था, पर इन्वेस्टर्स को फ़र्क नहीं पड़ रहा होगा एक्सपेंस रेशियो पे, क्योंकि इस फंड ने रिटर्न ही बेहतरीन बना के दिया है। निफ्टी 500 टोटल रिटर्न इंडेक्स को इन्होंने टारगेट किया है। अब इस निफ्टी 500 जो ये इंडेक्स है इसके अंदर कौन से शेयर्स इन्होंने लिए हैं इसकी बात अभी करेंगे। जो प्लान है वो ग्रोथ है। अगर आप फंड को में जब विड्रॉ करेंगे कोई भी विड्रॉवल चार्जेस नहीं पड़ेंगे, यानी कि एग्जिट लोड नहीं पड़ने वाला है। सोच के देखो यार, एग्जिट लोड मैक्सिमम फंड तभी लगाते हैं एक या दो साल के अंदर, पर वैसे भी आपका तीन साल के लिए मिनिमम तो फंड लॉकिंग पीरियड में ही रहेगा, तो क्या एग्जिट लोड लेगा आपसे। जो सेक्टर इन्होंने पसंद किए हैं उनमें है material, metal and mining, construction, communication, health care, chemical, insurance. सोच के देखो केमिकल सेक्टर ने 2022 में परफॉर्मेंस नहीं दिया। सोच के देखो अगर ये केमिकल सेक्टर भी आउट परफॉर्म करने लगे, सोच के देखो कितना बड़ा ये फंड रिटर्न दे सकता है आपको। Insurance, capital goods, technology, automobile, textile and cash holding. Chemical और टेक्सटाइल लूजर रहे ये दोनों सेक्टर 2022 के अंदर, इन्होंने कोई रिटर्न बना के नहीं दिया। सोच के देखो अगर ये 2023 में ये दोनों सेक्टर चल पड़े तो ये मान के चलना आपकी नैया ये बिल्कुल पार कर देंगे, है ना। इसी के साथ साथ चलिए कुछ और चीज़ों, अब शेयर्स की बात कर लेते हैं, कौन कौन शेयर्स में आपका पैसा डिप्लॉय रहता है, ठीक है। State Bank of India, ITC, Ambuja Cement, Reliance Industries and Adani Port and HDFC Bank, NTPC, Patanjali Foods. Patanjali Foods भी डबल हो गए। यही रीज़न है, यही रीज़न है मैं अभी तक जितने भी शेयर्स इनके देख के आया हूँ इन सारे शेयर्स ने बहुत भयंकर रिटर्न दिया। पतंजलि फूड्स तो डबल हो गया, जहाँ छः सौ रुपये पे उस कंपनी का एफपीओ आया था, वहीं देखिए आज शेयर ऑलमोस्ट बारह सौ रुपये तक पहुँचा। यही रिटर्न इन्वेस्टर्स को मिला। पंजाब नेशनल बैंक ने भी 2022 में पैसा लोगों को डबल किया। Kotak Mahindra Bank, Indian Hotels, Macrotech Developers, Life L I C, L I C पिटा है तो देखते हैं क्या होता है एल आई सी का। Hindalco, Union Bank of India, I R B Infrastructure, Bank of Baroda, Bikaji Foods. Bikaji Foods जब लिस्ट हुआ तो कोई रिटर्न बना के नहीं दिया, पर उसके बाद तीस चालीस परसेंट के ऊपर दौड़ गया। Siemens, Tata Consumer, Linde India, Tata Communication, UPL. Tata Communication कहीं ना कहीं म्यूटेड रहा, रिटर्न कुछ खास दिया नहीं। Himachal Futuristic, Wipro Limited, Wipro Limited गिरा। तो अब ये देखना है कि जब ये मार्च 2000 जब मार्च 2023 के जो रिजल्ट्स आएंगे वहाँ पर इस वीडियो को मैं वापस से इसका रिव्यू लेके आऊँगा कि जो ये विप्रो गिरा है उसको किस तरीके से इन्होंने कहीं ना कहीं एडजस्ट किया, वो पता चलेगा वहाँ पर। Jindal Jindal stainless, TV eighteen broadcast, Piramal enterprise, Bharti Airtel, Canara bank, United Spirit, GAIL, Oracle financial, VRL logistics, Vedanta limited, Piramal pharma, Aegis logistics, Escorts Kubota and Fortis health care, Jindal steel, doctor Reddy's laboratory, Bharat petroleum, steel authority यानी कि SAIL, Bosch, Stylam industries, ABB India, Caplin point and national aluminium company, Trent and Sun TV network limited. मेरे मित्रों, इसी के साथ मैं कहना चाहूँगा कि जो stock market के अंदर best stocks to buy now, यानी कि स्टॉक्स के अंदर, यानी कि share market के अंदर कौन से बेहतरीन स्टॉक्स हो सकते हैं, कोई मुझे ये बताए कुछ बेहतरीन स्टॉक है, रिसर्च तो मैं खुद कर लूँगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए एक बेहतरीन फंड हाउस, ये शेयर्स मैंने आपको दिखाए, तो आपकी समस्या शायद यहाँ से ख़त्म हो गई होगी, क्योंकि जब ये बेहतरीन स्टॉक हैं, इतने बड़े फंड मैनेजर ने इनको सेलेक्ट किया है, तो यानी कि आप भी इन फंड्स पर रिसर्च कर सकते हैं, इन mutual funds पर रिसर्च कर सकते हैं, आप इन स्टॉक्स पर रिसर्च कर सकते हैं और बेहतरीन मुनाफा आप भी बांध सकते हैं। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स अब यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा, Parag Parikh tax saver fund का ऑलरेडी वीडियो अपलोडेड है, आप जाके इसका भी रिव्यू चेक कर सकते हैं। इस फंड ने भी बहुत बेहतरीन रिटर्न दिया। मिनिमम पाँच सौ रुपये से पराग पारिख के अंदर आप स्टार्ट में स्टार्ट कर सकते हैं। I D F C tax advantage E L S S का एक वीडियो अपलोडेड है ऑलरेडी, आप जाके चेक कर सकते हैं। मिनिमम पाँच सौ रुपये से आप शुरुआत कर सकते हैं। तीन साल का सी ए जी आर की बात करेंगे तो इस फंड ने बाईस परसेंट के सी ए जी आर के हिसाब से रिटर्न दिया, बहुत बेहतरीन रिटर्न दिया है। अब कुछ लोग कहेंगे कि यार बताओ क्वांट की आपने चर्चा कर ली और बाकी तो मेरे पास तो bank of India tax advantage direct growth है, उसकी क्या बात, उसका भी आप चर्चा करें। तो मेरा मित्र मैं बताना चाहूँगा तीन साल में ट्वेंटी टू परसेंट के सी ए जी आर के हिसाब से इस फंड ने भी रिटर्न दिया है। तो डेफिनेटली आपको दो चार परसेंट के लिए इधर उधर फंड्स में स्विच नहीं करना चाहिए। आपके पास जो है बस प्रभु का आशीर्वाद समझ के अपने पास रखें, क्योंकि mutual funds में मेरा मानना है कितना भी गंदा होगा फिर भी अगर आठ परसेंट को भी अगर साल में बीट कर पाए तो डेफिनेटली आप एक अच्छा रिटर्न वहाँ से भी बना के ले जा पाएंगे। मिनिमम पाँच सौ रुपये का investment है, फिर भी मैं कोशिश करता हूँ गंदे संदे mutual funds को ना लाया जाए, एक अच्छे रिटर्न, एक अच्छे फंडामेंटल्स, एक अच्छे शेयर्स, एक अच्छा सेक्टर, एक अच्छे फंड मैनेजर ने जो अच्छा mutual fund चुना हो उसी के बारे में आपके बारे में बताया जाए, ठीक है। और कभी कोई गंदा फंड होगा तो मैं डेफिनेटली आपको डिस्क्लेमर के तौर पे बताना बता भी दूंगा इस चीज़ के लिए। बस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया आप सब्सक्राइब कर लें, सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेंगे। दो हज़ार पाँच सौ छः करोड़ का एसेट अंडर मैनेजमेंट है, ELSS कैटेगरी है। तो यहाँ पर उन्हीं लोगों के लिए ऐसे फंड बेहतरीन रहते हैं जो लोग टैक्स को पेमेंट करते हैं। जो लोग टैक्स का पेमेंट नहीं करते हैं डेफिनेटली उनको स्मॉल कैप चुनना चाहिए, मिड कैप चुनना चाहिए और एक इंडेक्स फंड लेना चाहिए। लार्ज कैप को आप चाहें तो अवॉइड कर सकते हो, करना चाहिए यार, मेरा मानना है यार। जब stock market में हो, जब रिस्क लेने आए हो ना, तो यार दोनों हाथ पकड़ के रिस्क लो, है ना, डर, डरो नहीं।
क्योंकि डर के आगे क्या है, जीत है। डर के आगे जीत नहीं फ्रेंड्स, डर के आगे भी मेहनत है। तो उसी मेहनत को करते रहिएगा stock market के अंदर, पैसा कोई भी आपको बनाने से नहीं रोक पाएगा। सत्रह हज़ार एक सौ पचासी करोड़ का इसका एसेट अंडर मैनेजमेंट है। तो ये जो मैं टोटल बात कर रहा हूँ ना सत्रह हज़ार एक सौ पचासी, ये टोटल quant mutual fund की है। बहुत छोटा फंड हाउस है ये। तो यहीं पर बस थोड़ा सा यही डर लगता है कि यार छोटा सा फंड हाउस है, कुछ भी ऊँच नीच हुआ तो फिर पैसा पानी में जा सकता है। टोटल 49 स्कीम्स को मैनेज करते हैं। यही रीज़न है कि ये फंड हाउस कोशिश कर रहा है लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न दे पाए, क्योंकि जब ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न दे पाएगा तो कहीं ना कहीं इन्वेस्टर को ट्रस्ट आएगा, इन्वेस्टर एक दूसरे से कम्युनिकेट करेगा और ये फंड भी आने वाले समय में एक बढ़िया एक लाख रुपए तक एसेट अंडर मैनेजमेंट का बन सकता है। ठीक है, तो करते हैं, देखते हैं किस तरीके से ये फंड हाउस तैयार करके तैयारी करे हुए हैं। पर मैं अगर इस फंड की बात करूँ तो बेहतरीन फंड है। यहीं से मेरी चर्चा आज समाप्त होती है। कल फिर एक नए mutual fund के साथ आपके सामने चर्चा करेंगे यहाँ पर। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।